इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। बच्चे की दवा एक नज़र में Drotin DS Oral Suspension एक एंटीस्पास्मोडिक दवा है। बच्चों में इसका उपयोग पेट दर्द के उपचार में किया जाता है। यह चिड़चिड़ा आंत्र सिंड्रोम, आंतों या गुर्दे की पथरी या अन्य जठरांत्र संबंधी रोगों से जुड़े दर्द से राहत प्रदान करता है। अपने बच्चे को Drotin DS Oral Suspension खाने से पहले या बाद में एक नियत समय पर दें। यदि आपके बच्चे का पेट खराब हो जाता है तो इसे भोजन के साथ देना सबसे अच्छा है। डॉक्टर आपके बच्चे की नैदानिक, शरीर के वजन और उम्र को ध्यान में रखते हुए खुराक लिखेंगे। आमतौर पर इसे दिन में दो से तीन बार दिया जाता है। यह सबसे अधिक संभावना है कि doctor Drotin DS Oral Suspension की कम खुराक से शुरू करेंगे और धीरे धीरे खुराक बढ़ाएंगे। निर्धारित खुराक, समय और तरीके से चिपके रहें। यदि आपका बच्चा इस दवा को लेने के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो वही खुराक दोबारा दें, लेकिन अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो इसे छोड़ दें। Drotin DS Oral Suspension मतली, शुष्क मुंह, धुंधली दृष्टि, कमजोरी और घबराहट जैसे कुछ मामूली और अस्थायी दुष्प्रभाव पैदा कर सकता है। आमतौर पर आपके बच्चे का शरीर दवा के अनुकूल हो जाने के बाद ये एपिसोड कम हो जाते हैं। हालांकि अगर ये प्रभाव आपके बच्चे को परेशान करते हैं या परेशान करते हैं तो बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से सलाह लें। अपने बच्चे के डॉक्टर को बताएं कि क्या आपका बच्चा पहले से ही कोई दवा ले रहा है। इसके अलावा अपने बच्चे का पूरा चिकित्सा इतिहास बताएं, जिसमें एलर्जी, हृदय की समस्या, रक्त विकार, संवहनी विकार, जन्म दोष, वायुमार्ग की रुकावट, फेफड़े की विसंगति, त्वचा विकार, यकृत की दुर्बलता और गुर्दे की खराबी के किसी भी पूर्व प्रकरण शामिल हैं। खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र उपचार की योजना बनाने के लिए यह जानकारी महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।